नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम मछलियों के जीव वैज्ञानिक नाम और उनके हिंदी में नाम और उनके इंग्लिश में नाम के बारे में जानेंगे। जैसे कि सबसे पहले जो मछली है उसका नाम है एकिनीज, जिसे जूलॉजिकल लैंग्वेज में एकिनीज कहते हैं और हिंदी में इसे चूसक मीन के नाम से जाना जाता है और इसी को अंग्रेजी में सकर फिश कहते हैं। इसी क्रम में फिस्टुलेरिया, जिसे हिंदी में बांसुरी मीन अर्थात अंग्रेजी में फ्लट फिश यानी कि फ्लूट फिश के नाम से, फ्लूट फिश के नाम से इसे जाना जाता है। टेट्राडोन, टेट्राडोन को हिंदी में ग्लोमीन कहते हैं और अंग्रेजी में ग्लोफिश कहते हैं। अगला है स्कोलियोडोन। स्कोलियोडोन इसका जीव वैज्ञानिक नाम है और हिंदी में इसे स्वान मीन कहते हैं और अंग्रेजी में इसे डॉग फिश कहते हैं। Next Stegostoma tigrinum. Stegostoma tigrinum को हिंदी में बाघ मीन कहते हैं अर्थात अंग्रेजी में इसे टाइगर फिश कहते हैं। और टॉर्पीडो, टॉर्पीडो को हिंदी में विद्युत मीन और इंग्लिश में इलेक्ट्रिक फिश कहते हैं, इलेक्ट्रिक फिश। टॉर्पीडो विद्युत उत्पन्न करती है, इसलिए इसे विद्युत मीन, विद्युत मछली अर्थात इलेक्ट्रिक फिश कहते हैं। एक्जोसीटस को हिंदी में उड़न मीन कहते हैं अर्थात उड़ने वाली मछली, जिसे फ्लाइंग फिश के नाम से जाना जाता है। क्लेरियस, क्लेरियाज भी कहते हैं इसे, जिनमें स्केल्स एब्सेंट होती हैं, इसलिए इन्हें असल्क मीन भी कहते हैं हिंदी में और अंग्रेजी में इन्हीं को कैट फिश के नाम से जाना जाता है। प्रेस्टिस को आरामीन कहते हैं, जिसे अंग्रेजी में सौ फिश कहते हैं, सौ फिश। काइमेरा को मूस मीन अर्थात रेड फिश कहते हैं और हिप्पोकैम्पस को अश्वमीन कहते हैं अर्थात इसे हॉर्स फिश कहते हैं। सिनग्नेथस को हिंदी में नाल मीन कहते हैं, अंग्रेजी में पाइप फिश कहते हैं। राइनोबेटिस को हिंदी में गिटार फिश कहते हैं, गिटार मीन कहेंगे और अंग्रेजी में इसे गिटार फिश कहते हैं।
प्रोटोप्टेरस को हिंदी में फुसफुस मीन अर्थात लंग फ़िश कहते हैं और गैम्बूसिया फ़िश के लिए हिंदी में मच्छर मीन और इंग्लिश में मॉस्किटो फ़िश कहते हैं। एंगुलाइला एंगुल एंगुला को सर्प मीन अर्थात इल फ़िश कहते हैं और साइबियम को समुद्री मीन, सी फ़िश और सी सीर फ़िश कहते हैं। ऑस्ट्रेसिया बर्मे मीन के नाम से जानी जाती है, जिसे ट्रंक फ़िश और कुफर फ़िश भी कहते हैं। लोफियस को बडिस मीन अंग्रेज़ी में एंगलर फ़िश कहते हैं और ट्राइक्यूरस को फीता कृमि यानी कि रिबन फ़िश। यहाँ पर जो फीता कृमि है, यहाँ फीता कृमि ना होगा, यहाँ पे होगा मीन, फीता मीन, रिबन फ़िश। और साइनेप्टूरा को चपटी मीन यानी फ्लैट फ़िश के नाम से जाना जाता है। और हेट्रोन्यूस्टिस को असल्क मीन कहते हैं क्योंकि इनके शरीर पर स्केल्स नहीं पाए जाते, इन्हें कैटफिश के नाम से जाना जाता है। एनाबस एनाबस चढ़ने वाली मीन है, अर्थात इसे क्लाइंबिंग फ़िश के नाम से जाना जाता है। एनाबस एक ऐसी मछली है जो कि पेड़ पर चढ़ सकती है। एंटेनारियस को हिंदी में बिलोभक मीन कहते हैं, अंग्रेजी में बैट फ़िश कहते हैं। और प्लूरोनेक्टिस को चपटी मीन यानी कि फ्लैट फ़िश के नाम से जाना जाता है। और क्रिप्टोसोरस को हिंदी में परी मीन और अंग्रेजी में एंगल फ़िश, एंजल फ़िश कहते हैं। टेरोइस को बिच्छू मीन अर्थात स्कॉर्पियन फ़िश के नाम से जाना जाता है। डायोडॉन को सल्कीय मीन के नाम से जाना जाता है, जिसे अंग्रेजी में पॉर्क्यूपाइन फ़िश कहते हैं। तो एक बार और रिवीजन कर लेते हैं। इधर जो बाएँ हाथ पे दे रखे होंगे जूलॉजिकल नेम, बीच में हिंदी और राइट हैंड साइड पर जो है इंग्लिश नेम होंगे, जैसे कि एकाइनिस, चूसक मीन, सकर फ़िश, एक मछली का ही नाम है। ऐसे ही दूसरी का फिस्टुलेरिया, बांसुरी मीन अर्थात फ्लूट फ़िश, और टेट्राडोन को ग्लोब मीन यानी ग्लोब फ़िश कहते हैं। स्कॉलिडोन को स्वान मीन यानी कि डॉग फ़िश कहते हैं। स्टीगोस्टोमा को बाघ मीन अर्थात टाइगर फ़िश कहते हैं। टॉर्पीडो को विद्युत मीन यानी कि इलेक्ट्रिक फ़िश कहते हैं। एक्जोसीटस को उड़न मीन यानी कि फ्लाइंग फ़िश कहते हैं। क्लैरियाज को असल्क मीन यानी कि कैट फ़िश कहते हैं। और प्रेस्टिस को आरा मीन यानी सौ फ़िश कहते हैं। और काइमेरा को मूस मीन अर्थात रेड फ़िश कहते हैं। और हिप्पोकैम्पस को अश्व मीन यानी कि हॉर्स फ़िश कहते हैं। सिंगिनेथस को नाल मीन पाइप फ़िश कहते हैं। और राई राइनोबेटिस को गिटार फ़िश यानी कि गिटार मीन, गिटार फ़िश कहते हैं और प्रोटोप्टेरस को फुसफुस मीन यानी कि लंग फ़िश कहते हैं। गैम्बूसिया को मच्छर मीन यानी कि मॉस्किटो फ़िश कहते हैं। एंगुइला को सर्प मीन, इल फ़िश कहते हैं और साइबियम को समुद्री मीन, सी फ़िश और सीर फ़िश के नाम से जाना जाता है और ऑस्ट्रेसियन को बर्मित मीन अर्थात ट्रंक फ़िश और कॉफर फ़िश के नाम से जाना जाता है। लॉफियस को बड़े मीन यानी कि एंगलर फ़िश कहते हैं और टाई ट्राइक्यूरस को फीता मीन अर्थात रिबन फ़िश कहते हैं और साइनेप्टूरा को चपटी मीन यानी फ्लैट फ़िश के नाम से जाना जाता है। हेट्रोपन्यूस्टिस जो मछली है उसे असल का मीन कहते हैं अर्थात कैटफिश की कैटेगरी में आती है और एनाबस क्लाइंबिंग फ़िश अर्थात चढ़ने वाली मछली, चढ़ने वाली मीन है और एंटेरेनारियस बिलोवक मीन यानी कि बैट फ़िश है और प्लीरोनेक्टिस को चपटी मीन फ्लैट फ़िश कहते हैं, क्रिप्टोसोरस को परी मीन यानी कि एंजल फ़िश कहते हैं और टेरोइस को बिच्छू मीन स्कॉर्पियन पियन फ़िश के नाम से जाना जाता है और डायोडॉन को शल्कीय मीन यानी कि पार्क्यूपाइन फ़िश के नाम से जाना जाता है। तो ये थे फ़िश और उनके जूलॉजिकल और इंग्लिश और हिंदी नेम। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।